निकिता तोमर के हत्यारों को फासी की मांग जी हाँ उत्रखंड जिला के उद्धम सिंग नगर के बाजपूर में भगत सिंग चौक पर बहादूर गड़ हर्याणा की निकिता तोमर को कांग्रेस करताओं ने मुंबत्ती जलाकर स्रधांजली अर्पित की वो सरकार के खिलाफ जोड़ा नारे बाजी कर दोशियों को फासी देने की मांग की गई। कॉंग्रेस पिसी सदस्य सुनीता टम्टा बाजवा ने कहा की बहादूर गड़ में बीकॉम ओनर्स की छात्रा निकिता तोमर की हत्या से समाज में बालिकाओं की सुरक्षा पर प्रस जगन्य अपराद होता जा रहा है आज हमने निकिता को स्रधानजली देते हुए सरकार से हमारी मांग है कि जल से जल उन हत्यारों को फासी दी जाए इस हत्या से पूरे देश भर में पूरे समाज में आक्रोश है और बेटियों की सुरक्षा पर प्रशनिचन है कि हम हमारी बेटियां हमारी बेहने स्कूलों में भी सुरक्षित नहीं है स्कूलों के गेट पर भी सुरक्षित नहीं है तो यह हम सब के लिए समाज के लिए और सरकार के लिए बड़ा चिंतनी विशह है आज निकिता तोमर को शरदानजली देते हुए सभी कारकरताओं ने यह मांग क ही है भारत की सरकार से कि आप फास्ट्रेक कोट बना करके दोशियों को यथा शीगर फांसी की सजा दी जाए जिससे कि ऐसी सोच रखने वाले ऐसी अपराधिक सोच रखने वाले जो लोग हैं उनको सबक मिल सके और ऐसी घटनाओं पर अंकुस लग सके